ओम शांति। आज आपका तिरसठवें दिन का वरदान और इस वरदान में बाबा हमें याद दिलाते हैं कि हम आत्माएँ ही इस शरीर के रचयिता हैं। देखा जाए तो हम सोचते हैं कि ये शरीर मुझे क्यों मिला, कोई और शरीर मिलता तो कितना अच्छा रहता, वो शरीर कितना अच्छा है, वो गोरा है, वो काला है। तो हम इसी चीज़ में अगर फंस जाते हैं तो हमें ये समझ नहीं आता कि इसकी रचना करने वाला मैं स्वयं हूँ। जी हाँ, आध्यात्म हमें यही सिखाता है कि मैं आत्मा ही इस शरीर का रचयिता हूँ। तो अगर हमारे शरीर में कोई बीमारी आती है तो उसकी रचना मैंने स्वयं करी है। जितनी मन में अपवित्रता रहती है, जितने मन में ख्याल अपवित्र रहते हैं, चाहे वो लोभ के हों, अहंकार के हों, ईर्ष्या के हों, घृणा नफरत के हों, और अगर उसके विपरीत चाहे वो प्रेम के हों, सुख के हों, शांति के हों, सबके साथ में एक समान व्यवहार करने के हों, तो उसका असर हमारे शरीर पर ज़रूर पड़ता है। तो मैं आत्मा ही मेरे शरीर का रचता, और भविष्य में जो होता है शरीर के साथ में उसका भी मैं ही क्रिएटर हूँ, मैं ही रचयिता हूँ। तो बाबा कहते हैं अगर ये ज्ञान पता चल जाए तो आप ये भी कर सकते हो, इसी चीज़ का आप पॉजिटिव ले सकते हो कि आप अभी से ही अपने मन बुद्धि को स्वच्छ बना करके अपने शरीर और अपने मानसिकता के ऊपर आप कंट्रोल कर सकते हैं, एक मालिक बन करके। चलें देखें बाबा इसको विस्तार में कैसे समझाते हैं, आइए बढ़े। बाबा कहते हैं मालिकपन की स्मृति, मालिक हूँ मैं आत्मा, इसकी स्मृति, इसकी याद द्वारा हाईएस्ट अथॉरिटी का अनुभव करने वाले, जो हाईएस्ट अथॉरिटी होती है, प्रेसिडेंट हो गया एक कंट्री का, प्राइम मिनिस्टर हो गया, उसको पता है कि उसके ऊपर और कोई नहीं है। वो जो सोचता है, वो जो निर्णय करता है वही फाइनल है, और उसके अनुसार सबको, सारी प्रजा को उसका असर पड़ता है। तो मैं भी आत्मा अगर ये समझ लो कि मैं एक हाईएस्ट अथॉरिटी हूँ, मैं शरीर की मालिक हूँ, तो मुझ आत्मा के अंदर है मन, बुद्धि और संस्कार, ये तीन शक्तियाँ हैं मेरे अंदर। तो मेरे मन में कैसे संकल्प है, मेरी बुद्धि किस तरफ जाती है, क्या मेरी बुद्धि में स्वच्छता है, क्या मैं सही दिशा में जा रही हूँ आत्मा, और मेरे संस्कार कैसे हैं, मतलब मेरा कैरेक्टर कैसा है, मेरी नेचर कैसी है, और मेरी हैबिट्स कैसी हैं। ये तीनों चीज़ें अगर मेरी प्योरिटी की तरफ हैं तो उसका असर मेरे जीवन पर भी पड़ेगा और मेरे शरीर के ऊपर भी पड़ेगा। तो फिर बाबा कहते हैं हाईएस्ट अथॉरिटी का अनुभव करने वाले कंबाइंड स्वरूपधारी भवा। कंबाइंड, मैं एक आत्मा, हाईएस्ट अथॉरिटी और इस शरीर का मालिक। तो अब परमात्मा इसी को और विस्तार में समझाते हैं। कहते हैं पहले अपने शरीर और आत्मा के कंबाइंड रूप को स्मृति में रखो। शरीर रचना है, हम सबने रचा है शरीर को अपने थॉट्स के द्वारा, अट्रैक्ट किया है अपने लाइफ में, अपने पेरेंट्स को भी अट्रैक्ट किया अपनी लाइफ में, और जो पेरेंट्स के द्वारा जो शरीर मिला उसको भी अट्रैक्ट किया। जितना सुंदर संकल्प आपके पिछले जन्म में थे, जितना अच्छा सोचते थे, जितना आप औरों की अपने शरीर के साथ तुलना कम करते थे, औरों को नीचा कम समझते थे, समदृष्टि रखते थे, उतना ही सुंदर आपका शरीर है। ये आपके संकल्पों की रचना है। एक आत्मा को अपने माता पिता मिलना भी उसके संकल्पों की रचना है। आप अट्रैक्ट करते हैं, उसके बाद जो करते हैं वो आपके संकल्पों के ऊपर होता है पैदा होने के बाद। इससे मालिकपन स्वतः स्मृति में रहेगा कि मैं मालिक हूँ। मालिकपन की स्मृति से स्वयं को हाईएस्ट अथॉरिटी अनुभव करेंगे कि मैं मालिक हूँ, तो मैं ही हूँ जो कि डिसाइड करूँगी आत्मा कि मेरी आंखें देखेंगी क्या अच्छा बुरा, सुनेंगी क्या अच्छा बुरा, खाएंगी और बोलेंगी क्या अच्छा बुरा, पहनेंगे क्या अच्छा बुरा, चलेंगे कैसे अच्छा या बुरा, ये सब कुछ मैं मालिक आत्मा करती हूँ। शरीर को चलाने वाले होंगे। दूसरा, इसी चीज़ का दूसरा तरीका सोचने का, बाप और बच्चा। तो बाप हो गए अथॉरिटी, जैसे आत्मा होगी शरीर की अथॉरिटी, बाबा हो गए और परमपिता हो गए हमारी अथॉरिटी, और बच्चा जैसे शरीर हो गया, तो जैसे बाबा कहेगा वैसे बच्चा चलना चाहिए, जैसे आत्मा कहेगी वैसे शरीर चलना चाहिए। तो बाप और बच्चा, शिव शक्ति, बच्चा मतलब परमात्मा की शक्ति के कंबाइंड स्वरूप की स्मृति से, ये भी कंबाइंड हो गया, आत्मा और शरीर कंबाइंड साथ साथ काम करते हैं। परमात्मा और मैं उनका बच्चा आत्मा साथ साथ काम करते हैं। के स्वरूप की स्मृति से माया के विघ्नों को, माया मतलब जैसे हमने बात करी थी काम क्रोध लोभ मोह अहंकार तो मोटे तरीके से, उसके बाद में ईर्ष्या द्वेष घृणा नफरत आलस्य अलबेलापन तुलना करना, ये सारी चीज़ें, और छोटे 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 इसके बच्चे बन जाते हैं, तो वो महीन हो जाती बातें। तो स्मृति से माया के विघ्नों को, यही सारी जो माया की बातें हैं, ये सब विघ्न आते हैं जीवन में, को अथॉरिटी से पार कर सकेंगे बिना झिझक के हुए। तो मैं किसका बच्चा हूँ और मैं आत्मा शरीर का मालिक हूँ। आंखें जहाँ कहीं देख लिया, जो मन किया खा लिया, जो मन किया बोल लिया वो नहीं, जो मन किया सुन लिया वो नहीं, कंट्रोल्ड वे में। तो इसी तरीके से हम अपना जीवन भी परमात्मा को जब दे देते हैं उनका बच्चा बन करके, तो वो ही हमारे जीवन को कंट्रोल करते हैं। इसी को अगर हम याद करें, समझें और कैसे परमात्मा में गाइड करते हैं आके सीखे ब्रह्मा कुमारी इसमें, तब हमारा मन खुलेगा, हमारी बुद्धि खुलेगी और हमारा तीसरा नेत्र फाइनली खुल जाएगा हमेशा के लिए। इसी के साथ आज के वरदान के साथ ओम शांति।